बच्चों, पिछले अध्यायों में हमने देखा कि एक उत्पादक किस प्रकार बाजार की विभिन्न शक्तियों जैसे मांग, पूर्ति, उनकी कीमतों, इन सब में समन्वय स्थापित करते हुए अपना उत्पादन कार्य संपन्न करता है और उत्पादन करने के बाद वो किस प्रकार अपनी वस्तुओं का मूल्य निर्धारित करता है, उन्हें बाजार में बेचने के लिए उपलब्ध कराता है। इन सभी कड़ियों के अंतर्गत हमने मांग का एक विस्तृत अध्ययन किया था। हमने ये देखा था कि किस प्रकार किसी वस्तु की कीमत उसकी मांग को प्रभावित करती है। उत्पादन की इसी प्रक्रिया में एक महत्वपूर्ण कड़ी आती है वस्तु की पूर्ति, जो कि उतनी ही इंपॉर्टेंट है, उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी कि वस्तु की मांग। कहीं ना कहीं वस्तु की पूर्ति भी वस्तु की कीमत से उसी तरह प्रभावित होती है जिस प्रकार वस्तु की मांग प्रभावित होती है। तो आज हम देखेंगे वस्तु की पूर्ति, वस्तु की पूर्ति की तालिकाएं, पूर्ति के लिए बनाए जाने वाले वक्र। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि वास्तव में वस्तु की पूर्ति होती क्या है। सामान्य बोलचाल की भाषा में देखें तो जितनी वस्तु की उपलब्धता है, यानी कि एक उत्पादक जितनी वस्तु को बेचने के लिए उपलब्ध करा पाता है वो पूर्ति है। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर एक दो महत्वपूर्ण बिंदु छूट जाते हैं जो पूर्ति के लिए आवश्यक होते हैं। जैसे पूर्ति हम उसे ही कह सकते हैं जब एक उत्पादक किसी वस्तु की कुछ निश्चित मात्राओं को निश्चित समय और निश्चित मूल्य पर एक बाजार में बेचने के लिए समर्थ हो पाता है। तो यहाँ पर दो बिंदु, वस्तु का निश्चित मूल्य और निर्धारित समय यानी कोई निश्चित समय, ये दो महत्वपूर्ण बिंदु भी अगर पूर्ति स्टॉक के अंतर्गत आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं वो जो उत्पादक के लिए जो वस्तु की उपलब्धता है वो पूर्ति में परिवर्तित हो जाती है। पूर्ति के इसी नियम को हम प्रोफेसर बेनहम और प्रोफेसर थॉमस की परिभाषा से और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। आइए देखते हैं प्रोफेसर बेनहम और थॉमस की परिभाषा।
प्रोफेसर बेनहम के अनुसार पूर्ति का अर्थ वस्तु की उस मात्रा से है जिसे प्रति इकाई समय में बेचने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। थॉमस के अनुसार वस्तुओं की पूर्ति वह मात्रा है जो एक बाजार में किसी निश्चित समय पर विभिन्न कीमतों पर बिकने के लिए प्रस्तुत की जाती है।
तो आपने देखा कि दोनों ही अर्थशास्त्रियों ने कहीं ना कहीं यही माना है कि वस्तु की पूर्ति एक बाजार में एक निश्चित समय में या एक निश्चित मूल्य पर किसी उत्पाद की उपलब्धता को सुनिश्चित करती है। अगर हम मांग से इसको कंपेयर करें तो जैसे कि हमने पिछले अध्यायों में देखा, हमने देखा था कि किसी वस्तु की कीमत और उसकी मांग में क्या संबंध है। वहां हमने देखा था कि जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत बढ़ती जाती है वैसे वैसे उस वस्तु की मांग घटती जाती है। इसके विपरीत जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत कम होती जाती है वैसे वैसे उस वस्तु की मांग बढ़ती जाती है। तो यहाँ पर हमने देखा था कि किसी वस्तु की मांग और उसकी कीमत में विपरीत संबंध होते हैं, यानी कि ऋणात्मक संबंध होते हैं। लेकिन अगर हम पूर्ति की बात करें या हम पूर्ति को कीमत से कंपेयर करें तो हम देखते हैं कि जैसे जैसे किसी वस्तु की मांग बढ़ती जाती है वैसे वैसे उस वस्तु की पूर्ति भी बढ़ती जाती है। यानी हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत बढ़ती जाती है वैसे वैसे उस वस्तु की पूर्ति भी बढ़ती जाती है और जैसे जैसे किसी वस्तु की कीमत कम होती जाती है वैसे वैसे उस वस्तु की पूर्ति भी घटती जाती है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि यहाँ वस्तु की कीमत और पूर्ति में धनात्मक संबंध होता है। अब साधारण बोलचाल की भाषा में जब हम पूर्ति या SUPPLY शब्द का प्रयोग करते हैं तो कहीं ना कहीं हमको लगता है कि वो जो वस्तुएं या वो जो उत्पाद किसी उत्पादक के द्वारा तैयार किए गए हैं हमारे पास स्टॉक में है, स्कंध के रूप में रखे गए हैं, उन्हीं की हमको पूर्ति करनी है। तो कहीं ना कहीं पूर्ति और स्टॉक दोनों शब्द एक से लगते हैं, लेकिन फिर भी इनमें कुछ छोटे से अंतर हैं। आइए देखते हैं पूर्ति और स्टॉक में क्या अंतर है। पूर्ति, जैसे कि हमने देखा कि किसी वस्तु के निश्चित मात्रा किसी निश्चित समय में और किसी निश्चित मूल्य पर बाजार में जो उपलब्ध कराई जाती है वो पूर्ति है। लेकिन यहाँ पर स्टॉक के बारे में हम देखते हैं कि निश्चित मात्रा या निश्चित समय ना होकर किसी वस्तु की कुल मात्रा को दर्शाता है जो कि उत्पादक ने तैयार करके अपने पास रखा हुआ है। तो हम ये कह सकते हैं इसके दूसरे अंतर के आधार पर कि पूर्ति के लिए तो एक समय और आ, उसके जो विक्रय का मूल्य है उसकी निश्चितता का होना आवश्यक है, लेकिन स्टॉक में ऐसा कुछ होना आवश्यक नहीं है।
तीसरा अंतर हम ये कह सकते हैं कि पूर्ति जो है वो संकुचित धारणा है, समय और वस्तु के मूल्य के आधार पर वो परिवर्तित होती रहती है। लेकिन स्टॉक की अगर हम बात करें तो वो अपने आप में काफी विस्तृत क्षेत्र रखता है। स्टॉक की अलग कई टाइप से इसकी हम कैलकुलेशन करते हैं, कई तरीके से हम इसकी उपलब्धता सुनिश्चित करते हैं। तो देखा जाए तो पूर्ति का क्षेत्र थोड़ा सा संकुचित या सीमित होता है, लेकिन स्टॉक का क्षेत्र काफी विस्तृत और व्यापक है, ऐसा कह, कहा जा सकता है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि यहाँ पर वस्तु की जो पूर्ति है वो समय और मूल्य के आधार पर परिवर्तित होती रहती है, लेकिन स्टॉक में इस तरह का परिवर्तन संभव नहीं हो पाता है। तो स्टॉक और पूर्ति के अंतर को जान लेने के बाद अब आइए देखते हैं कि पूर्ति तालिका क्या है और ये किस प्रकार बनाई जाती है। जैसे कि हमने वस्तु की मांग के दौरान देखा था कि वहां पर दो प्रकार की मांग हमारे सामने आई थी, एक तो व्यक्तिगत मांग और दूसरी बाजार मांग। बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर पूर्ति को भी हम दो भागों में बांटकर पढ़ेंगे, व्यक्तिगत पूर्ति और बाजार पूर्ति। यानी कि तालिका हम दो आधार पर बनाएंगे, व्यक्तिगत पूर्ति तालिका और बाजार पूर्ति तालिका। अब अगर बात हम व्यक्तिगत पूर्ति तालिका की करें तो हम देखते हैं कि व्यक्तिगत पूर्ति तालिका जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि किसी व्यक्ति विशेष की यानी किसी एक उत्पादक के लिए बाजार में जो उसके वस्तु की उपलब्धता वो सुनिश्चित करवा पाता है उसके लिए बनाई जाती है। तो व्यक्तिगत पूर्ति तालिका में किसी एक उत्पादक के बारे में ही यहाँ पर विवरण प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पर देख रहे हैं कि एक उत्पादक के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि एक उत्पादक जो है वो आइसक्रीम की विभिन्न इकाइयों को कितनी मात्रा में और किस मूल्य पर बेचने को वो तैयार होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब यहाँ पर आइसक्रीम की जो कीमत है वो पाँच रुपए है तो उसकी मात्रा जो है, पूर्ति की जो मात्रा है वो शून्य है। और जब आइसक्रीम की कीमत दस रुपए होती है तो उसकी पूर्ति की जो मात्रा है वो दस इकाई हो जाती है। जब आइसक्रीम की कीमत आप देख रहे हैं कि पंद्रह रुपए होती है तो उसकी पूर्ति बीस इकाई हो जाती है और जब आइसक्रीम की कीमत बीस रुपए होती है तो उसकी पूर्ति की जो मात्रा है वो तीस इकाई हो जाती है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जैसे जैसे आइसक्रीम का मूल्य, उसकी कीमत बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे उसकी पूर्ति भी बढ़ती जा रही है। कहीं ना कहीं ये कंसेप्ट यही बताता है कि जो उत्पादक है या जो विक्रेता है वो भी यही चाहता है कि वो अपने उत्पादों को उस समय बेचे जब वस्तु की कीमत बाजार में ज्यादा हो या बढ़ रही हो, क्योंकि ज्यादा कीमत पर जब वो अपने उत्पादों को बेचेगा तो जाहिर सी बात है उसको ज्यादा लाभ प्राप्त होगा। तो इसी धारणा के अनुसार ये व्यक्तिगत पूर्ति तालिका हमने देखी। अब हम देखते हैं कि बाजार पूर्ति तालिका क्या है। बाजार पूर्ति तालिका में जैसे कि हमने व्यक्तिगत पूर्ति तालिका में देखा था तो हमारी मान्यता ये थी कि बाजार में वस्तु का एक उत्पादक या एक विक्रेता है, लेकिन व्यवहारिक जीवन में ये परिस्थिति संभव नहीं हो पाती है। व्यवहारिक जीवन में हम बाजार तालिका का ही अध्ययन कर पाते हैं। तो बाजार पूर्ति तालिका के बारे में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर हमारी मान्यता ये रहती है कि बाजार में किसी वस्तु के एक से अधिक यानी दो या दो से अधिक उत्पादक या विक्रेता है। यहाँ हमने मान लिया कि आइसक्रीम के दो उत्पादक या दो विक्रेता हैं, ए और बी। क्योंकि अब एक से अधिक हो गया तो ये व्यक्तिगत पूर्ति तालिका तो रही नहीं। अब हमारे पास जो तालिका सामने है वो है बाजार तालिका। तो बाजार पूर्ति तालिका में हम देख रहे हैं कि आइसक्रीम की कीमत और दो व्यक्ति या दो उत्पादनकर्ता ए और बी हमारे साथ हैं और उसके साथ हम बाजार पूर्ति को देखेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जब आइसक्रीम की कीमत पाँच रुपए है तो ए फर्म जो है उसकी पूर्ति है जीरो और बी फर्म की पूर्ति भी जीरो है, यानी कि अगर हम बाजार पूर्ति को देखें तो वो भी जीरो होगी। दूसरी कंडीशन में हम देखते हैं कि आइसक्रीम की कीमत जब दस रुपए होती है तो यहाँ पर जो फर्म ए है उसकी पूर्ति दस इकाई की है और फर्म बी जो है उसकी पूर्ति पाँच इकाई की है, यानी कि अगर हम ओवरऑल बाजार पूर्ति की बात करें तो वो पंद्रह इकाई होगी। तीसरी कंडीशन में हम देखते हैं कि जब बाजार में आइसक्रीम की कीमत पंद्रह रुपए हो गई तो फर्म ए के लिए उसकी पूर्ति बीस इकाई हो गई और फर्म बी के लिए उसकी पूर्ति दस इकाई हो गई है। अगर हम इसके आधार पर बाजार पूर्ति की बात करें तो हम देखते हैं कि तीस इकाई हो जाएगी। चौथी कंडीशन में हम देखते हैं जब आइसक्रीम का मूल्य बीस रुपए है तो यहाँ पर फर्म ए की पूर्ति तीस इकाई की है और फर्म बी की जो पूर्ति है बीस इकाई की है। इसके आधार पर अगर हम बाजार पूर्ति का निर्धारण करें तो हम देखते हैं कि पचास इकाई जो है वो बाजार पूर्ति हमको यहाँ पर प्राप्त होती है। अब हमने देखा पूर्ति तालिका व्यक्तिगत भी और मांग दोनों। अब इन्हीं पूर्ति तालिकाओं को हमको रेखा चित्र के आधार पर प्रस्तुत करना होगा, जिससे कि हम इसकी अवधारणा को और अच्छे से समझ सकें। तो यहाँ पर हमको दो तरीके के वक्र का अध्ययन करना होगा, एक तो पूर्ति वक्र और पूर्ति वक्र के अंतर्गत व्यक्तिगत पूर्ति और बाजार पूर्ति वक्र। तो पूर्ति वक्र की अगर हम बात करते हैं तो बिल्कुल नाम से स्पष्ट है कि इसके पहले हमने जिन तालिकाओं का, जिन सारणियों का अध्ययन किया, अगर हम उन्हीं सारणियों को वक्र रेखा चित्र के सहायता से जब अभिव्यक्त कर देते हैं तो वहां पर हमको वक्र प्राप्त हो जाता है। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार व्यक्तिगत पूर्ति तालिका को वक्र में हम वहाँ पे एक व्यक्तिगत पूर्ति वक्र प्राप्त करते हैं रेखा चित्र की सहायता से, और किस प्रकार बाजार मांग तालिका के आधार पर हम वहाँ पर बाजार मांग तालिका का एक रेखा चित्र बनाएँ और साथ में हम बाजार मांग तालिका का वक्र प्राप्त करें।
पूर्ति तालिका के अनुसार पूर्ति वक्र बनाने के लिए हम रेखा OX पर वस्तु की मात्रा और रेखा OY पर वस्तु की कीमत को अंकित करेंगे। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए थी तो वस्तु की पूर्ति शून्य इकाई थी। जब वस्तु की कीमत दस रुपए हो गई तो वस्तु की पूर्ति दस इकाई हो गई। जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए हो गई तो वस्तु की पूर्ति बीस इकाई हो गई और जब वस्तु की कीमत बीस रुपए हो गई तो बाजार में वस्तु की पूर्ति तीस इकाई की हो गई। इस प्रकार हमें यहाँ पर एक एस एस वक्र प्राप्त होता है, जो कि पूर्ति वक्र है और बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर जा रहा है। इस एस एस पूर्ति वक्र के धनात्मक ढलान से ये ज्ञात हो जाता है कि वस्तु की कीमत बढ़ने पर पूर्ति भी बढ़ती है। इस चित्र से हमें ये भी पता चल रहा है कि यदि कीमत पांच रुपए या इससे कम होगी तो विक्रेता वस्तु को बेचने के लिए तैयार नहीं होगा। यानी जिस कीमत से नीचे विक्रेता वस्तु को बेचने के लिए तैयार नहीं होता, उसे सुरक्षित कीमत या न्यूनतम पूर्ति कीमत भी हम कह सकते हैं। बाजार पूर्ति वक्र को रेखा चित्र द्वारा स्पष्ट करने के लिए हम तालिका का प्रयोग करेंगे, जिसमें सबसे पहले आइसक्रीम की कीमत दी गई है, दो फर्मों की जानकारी, फर्म ए और बी की जानकारी दी गई है और साथ में बाजार पूर्ति दी गई है। सबसे पहले हम फर्म ए के लिए पूर्ति वक्र का निर्माण करेंगे। हम यहाँ पर देखते हैं कि जब बस यहाँ पर हम फर्म ए की पूर्ति, फर्म ए का पूर्ति वक्र बनाने के लिए रेखा ओ एक्स पर वस्तु की मात्रा और रेखा ओ वाई पर वस्तु की कीमत लिखेंगे। हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पांच रुपए प्रति इकाई थी तो फर्म ए द्वारा की गई पूर्ति शून्य थी। जब वस्तु की कीमत दस रुपए प्रति इकाई हो गई तो फर्म ए द्वारा की गई पूर्ति दस इकाई हो गई।
जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए प्रति इकाई थी तो फर्म ए द्वारा की गई पूर्ति बीस इकाई की हो गई। जब वस्तु की कीमत बीस रुपए प्रति इकाई हो गई तो फर्म ए द्वारा की गई पूर्ति तीस इकाई की हो गई। इस प्रकार हमें एक एस एस वक्र प्राप्त होता है, जो कि बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर बढ़ता हुआ प्राप्त हो रहा है और यह बता रहा है कि जैसे जैसे वस्तु की कीमत बढ़ती गई वैसे वैसे उसकी पूर्ति बढ़ती गई। ठीक इसी प्रकार हम फर्म बी के लिए वक्र का निर्माण करेंगे। यहाँ हम देख रहे हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए थी तो फर्म बी द्वारा की गई पूर्ति शून्य इकाई थी। जब वस्तु की कीमत दस रुपए हुई तो फर्म बी द्वारा की गई पूर्ति पाँच इकाई हो गई। जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए हुई तो फर्म बी द्वारा की गई पूर्ति दस इकाई हो गई। जब वस्तु की कीमत बीस रुपए हो गई तो फर्म बी द्वारा की गई पूर्ति बीस इकाई की हो गई। यहाँ पर हमको जो रेखा एस एस प्राप्त होती है वो फर्म बी की, फर्म बी का पूर्ति वक्र है। ये बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर बढ़ता हुआ और पूर्ति एवं कीमत में धनात्मक संबंध को बताता हुआ है। अब फर्म ए और बी दोनों के पूर्ति वक्र को मिलाकर हम बाजार पूर्ति वक्र ज्ञात करेंगे। यहाँ पर हम बाजार पूर्ति वक्र का निर्माण करने के लिए रेखा ओ एक्स पर वस्तु की मात्रा और रेखा ओ वाई पर वस्तु की कीमत को लेंगे। हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पाँच रुपए थी तो बाजार में उसकी पूर्ति शून्य इकाई थी। जब वस्तु की कीमत दस रुपए हो गई तो बाजार में उसकी पूर्ति पंद्रह इकाई की हो गई। जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए हो गई तो बाजार में उसकी पूर्ति तीस इकाई हो गई। जब वस्तु की कीमत बीस रुपए हो गई तो बाजार में उसकी पूर्ति पचास इकाई की हो गई। इसके आधार पर हमको जो एस एस वक्र प्राप्त होता है वो बाजार पूर्ति वक्र है, जो कि बाएँ से दाएँ ऊपर की ओर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और यह इस बात को स्पष्ट कर रहा है कि वस्तु की कीमत और उसकी पूर्ति या बाजार पूर्ति में धनात्मक संबंध पाया गया है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार जब हमने व्यक्तिगत मांग तालिका का निर्माण किया और व्यक्तिगत मांग तालिका के आधार पर व्यक्तिगत मांग तालिका के रेखा चित्र का निर्माण किया, तो हमने देखा कि किस प्रकार ये जो व्यक्तिगत पूर्ति वक्र जो था वो नीचे से ऊपर की ओर बढ़ता हुआ वक्र हमको वहाँ पर प्राप्त हुआ था।
वैसे ही बाजार वक, बाजार पूर्ति तालिका में हमने जिन रेखा चित्रों का निर्माण किया और उसके आधार पर हमको जो वक्र प्राप्त हुए, वहां पर भी हमने देखा कि हमको ये जो वक्र प्राप्त हुए पूर्ति वक्र, चाहे वो व्यक्तिगत हो या बाजार, दोनों ही बाएं से दाएं, नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते हुए प्राप्त हुए। कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट जो है, ये अवधारणा जो है, ये बताती है कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि प्रत्येक दशा में यहाँ पर कीमत और पूर्ति के बीच धनात्मक संबंध पाया गया, यानी कि कीमत के बढ़ने के साथ-साथ पूर्ति बढ़ती है और कीमत के घटने के साथ-साथ पूर्ति भी घट जाती। तो ये तो थी पूर्ति वक्र की बात, लेकिन ये जो पूर्ति वक्र है ये कुछ मान्यताओं पर आधारित है। कौन-कौन सी मान्यताएं हैं जिस पर ये पूर्ति वक्र आधारित है, आइए देखते हैं। सबसे पहली मान्यता इसकी ये है कि कीमत और पूर्ति के जो परस्पर संबंध होते हैं उनमें निरंतरता या सूक्ष्म अंतर, या तो वो लगातार एक साथ परिवर्तित होते हैं या थोड़े से अंतर के साथ परिवर्तित होते हैं, लेकिन फिर भी दोनों को साथ-साथ चलना। जैसे अभी हमने बात की कि कीमत अगर बढ़ती है तो साथ में पूर्ति बढ़ेगी, कीमत अगर घटती है तो साथ में पूर्ति भी घटेगी। तो इसमें निरंतरता का होना आवश्यक है, तभी ये नियम यहाँ पर लागू होगा। दूसरी बात अगर हम मान्यता की करें तो हम देखते हैं कि उत्पत्ति के जो साधन है उनकी कीमतें स्थिर होनी चाहिए, क्योंकि उत्पत्ति के जो साधन है उनकी कीमतें वहां पर उत्पादित की जा रही वस्तु की कीमतों को सीधा प्रभावित करती है। तो अगर उत्पत्ति के साधनों की कीमतें बढ़ती हैं तो जाहिर सी बात है कि हमने जो इकाइयों का उत्पादन किया है उनकी कीमतें बढ़ जाएंगी, तो यहाँ पर यह नियम लागू नहीं हो पाएगा। अब हम अगर इसकी तीसरी मान्यता की बात करें तो हम देखते हैं कि इस पूरी प्रक्रिया में जो क्रेता है उसकी आय स्थिर होनी चाहिए, क्योंकि अगर उसकी आय अचानक से बढ़ गई तो जाहिर सी बात है कि फिर वो अपने जो खर्च है वो अन्य अन्य वस्तुओं पर करने लगेगा और वहां पर फिर ये नियम लागू नहीं हो पाएगा। अगली मान्यता की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि जो क्रेता है उसके स्वभाव या रुचि में परिवर्तन ना हो। क्या होता है कि जब किसी वस्तु को खरीदना या उसका उपभोग करना किसी क्रेता की स्व-, का स्वभाव बन जाता है, उसकी रुचि है उसमें, उसको इंटरेस्ट है, तो फिर वो ये नहीं देखता है कि कीमत जो है बाजार में वो बढ़ रही है या उसके कंपैरेटिव किसी वस्तु की कीमत कम है। जिस वस्तु में उसकी रुचि है या जिसको यूज करना उसका स्वभाव है उसको वो बड़ी कीमत पर भी खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर ये नियम लागू नहीं हो पाता है।
अगली हम इसकी मान्यता की बात करें तो देखते हैं कि यहाँ पर उत्पादन के तकनीकों को लेकर किसी तरह का परिवर्तन ना हो तो ही ये नियम लागू होगा। यानी कि उत्पादक को अगर कोई नई तकनीक मिल जाए तो ज़ाहिर सी बात है कि वो अपना प्रोडक्शन जो है, उत्पादन जो है वो बढ़ा देगा। उत्पादन अगर बढ़ाता है तो पूर्ति अपने आप बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं इस नियम को लागू होने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी। तो ये कुछ ऐसी मान्यताएँ हैं जो इस नियम, जो पूर्ति का हमने जो नियम पढ़ा कि किस तरह वो कीमत के साथ चलती है, उनको लागू करने के लिए ये इन मान्यताओं का होना आवश्यक है। मान्यताओं के बाद अब अगर हम आगे देखें कि पूर्ति किस किस टाइप की होती है, क्या क्या प्रकार है इसके, तो पूर्ति के प्रकार में सबसे पहली पूर्ति जो होती है वो है बाजार पूर्ति। यानी कि यहाँ पर हम इसको अति अल्पकालीन भी बोल सकते हैं। जब बाजार पूर्ति की हम बात करते हैं तो समय यहाँ पर इतना कम रहता है कि अगर अचानक से किसी वस्तु की मांग बढ़ जाए तो यहाँ पर हम पूर्ति यानी कि इतना कम समय रहता है कि उत्पादन के साधनों में हम कोई हेरफेर नहीं कर पाते और पूर्ति को हम बढ़ा नहीं पाते हैं। दूसरी अगर हम बात करें अल्पकालीन पूर्ति, यानी अति अल्पकाल से थोड़ा सा थोड़ा सा समय ज्यादा रहता है। उत्पादन के जैसे हमने पढ़ा था कि पांच साधन है, तो सभी में तो हम परिवर्तन यहाँ पर संभव नहीं कर पाते अल्पकाल में, लेकिन कुछ एक साधनों में हम परिवर्तन करके थोड़ी बहुत पूर्ति को मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें दीर्घकालीन पूर्ति की, तो चूंकि नाम से स्पष्ट है दीर्घकालीन, यानी यहाँ पर उत्पादक के पास इतना पर्याप्त समय रहता है कि वो उत्पादन के सभी साधनों में, या कहा जाए कि पूरे पैमाने को परिवर्तित करके उत्पादित इकाइयों को बहुत आसानी से उनकी संख्याओं को वो बढ़ा सकता है। अब अगर हम बात करें संयुक्त पूर्ति, कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जो साथ-साथ में प्रयोग में लाई जाती हैं, उनका हम जो प्रयोग करते हैं वो संयुक्त रूप से करते हैं। जब हम प्रोडक्शन भी करते हैं, उत्पादन भी करते हैं, तो एक के साथ वो दूसरी, जिनको हम बोलते हैं कि main product and by product, साथ-साथ में वो उत्पन्न होती है। जैसे हम बात करें कपास के साथ बिनौला की, तो साथ-साथ उसकी उत्पत्ति होती है। या हम यहाँ पर बात कर लें गेहूं, गेहूं के साथ हम गेहूं की भूसी का भी व्यापार करते हैं। तो ये चीजें ऐसी होती हैं कि एक वस्तु की अगर हम पूर्ति को बढ़ाते हैं तो उसके साथ जो उसका सहायक उत्पाद प्राप्त हो रहा है उसकी पूर्ति अपने आप बढ़ जाती है। वैसे ही एक बात आती है सामूहिक पूर्ति की। कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनका प्रोडक्शन करने के बाद हम उनको कई अलग-अलग दिशाओं में हम उसका उपयोग करते हैं। जैसे अगर हम लकड़ी की बात करें तो लकड़ी का जो व्यवसाय है वहां पर रॉ मटेरियल जो है वो लकड़ी है। इस लकड़ी से वो फर्नीचर बना सकता है, घर के जो है खिड़की दरवाजे बना सकता है, मनोरंजन की कुछ चीज़ें बना सकता है, डेकोरेटिव कुछ आइटम बना सकता है। तो मल्टीपर्पस यूज़ है, बहुत से यूज़ है। तो अगर हम एक चीज़ का उत्पादन बढ़ा लें, जैसे लकड़ी अगर हम पर्याप्त मात्रा में है हमारे पास, तो इससे हमने जिन जितनी भी वस्तुओं का निर्माण किया उन सब की पूर्ति एक साथ बढ़ जाती है। तो क्योंकि पूरे समूह में इनकी पूर्ति हो जाती है, इसलिए हम इन्हें कहते हैं सामूहिक पूर्ति। तो ये तो थे पूर्ति के प्रकार। अब आइए देखते हैं कि कौन-कौन से घटक हैं जो इस पूर्ति की पूरी प्रक्रिया को प्रभावित कर देते हैं। पूर्ति को प्रभावित करने वाले घटकों की अगर हम बात करें तो सबसे पहला आता है कि उत्पत्ति के साधन। अब यहाँ पर अगर हम उत्पत्ति के साधनों की बात करें तो जैसे कि हमने पहले भी देखा कि उत्पत्ति के साधनों की कीमतें अगर बढ़ती हैं तो क्योंकि उनका सीधा संबंध उत्पादन से है, उत्पत्ति के साधनों की कीमत अगर बढ़ी तो उत्पादन जो बढ़ा है जाहिर सी बात है कि उसकी कीमत बढ़ जाएगी। उत्पादन की कीमत अगर बढ़ी हुई है तो जाहिर सी बात है उत्पादक उसको बढ़ी कीमत पर बाजार में बेचेगा, यानी कि उन वस्तुओं की कीमतें बाजार में बढ़ जाएंगी। इसके विपरीत अगर उत्पादन के साधनों की कीमतें कम हो जाती हैं तो उत्पादन यानी जिस वस्तु का प्रोडक्शन किया गया उस वस्तु की कीमत भी बाजार में कम हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से इन दोनों में संबंध होता है। दूसरा अगर हम बात करें तो वस्तु की कीमत जो होती है वो भी कहीं ना कहीं वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करती है। ये तो साधारण सी बात है, कीमत की ही हम बात कर रहे हैं अभी तक कि वस्तु की कीमत अगर कम होती है तो पूर्ति भी कम हो जाएगी, वस्तु की कीमत अगर बढ़ती है तो पूर्ति भी बढ़ जाएगी। क्योंकि कोई भी कोई भी उत्पादक या कोई भी विक्रेता बढ़ी हुई कीमत पर ही अपने वस्तु को बाजार में लाकर बेचना चाहता है। जैसे ही वस्तु की कीमत घटती है वो अपने प्रोडक्ट जो होता है वो बाजार से हटा लेता है और वो हमेशा प्रयासरत रहता है कि कब उस वस्तु की कीमत बाजार में बढ़े और ले जाकर वो उसको बेचे। तो वस्तु की कीमत जो है वो प्रत्यक्ष रूप से वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करती है। ठीक इसी तरह प्राकृतिक तत्व भी कुछ होते हैं जो वस्तु की पूर्ति को प्रभावित कर देते हैं। ना चाहते हुए भी कई बार मौसम की हेराफेरी या अनिश्चित समय में बरसात हो जाना, जब बारिश होनी चाहिए उस समय बारिश होती नहीं है और जिस समय बारिश नहीं होनी चाहिए उस समय बारिश हो जाती है। कई बार होता है कि अनावृष्टि हो जाती है, बारिश नहीं होती, कई बार होता है कि अतिवृष्टि होती है। तो इन सब का प्रभाव जो फसल है या जो कृषि उत्पाद है उन पर प्रत्यक्ष रूप से पड़ता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जब इस तरह की कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो इन उत्पादों की पूर्ति अपने आप प्रभावित होने लगती है।
वैसे अगर हम बात करें कि उत्पादन की विधियों की, तो हम देखते हैं कि उत्पादन की विधियों में परिवर्तन करके कई बार वस्तु की पूर्ति को बढ़ाया जा सकता है। जैसे कि हमने देखा कि प्राचीन कालीन पुरानी विधियों का हम प्रयोग कर रहे हैं, वहाँ पर हम उत्पादन के लिए नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग करें, हाथ की जगह हम मशीनों का प्रयोग करें, तो कहीं ना कहीं जैसे कृषि में हम देखते थे कि पहले धान की कटाई वगैरह के लिए हम हाथ से ही या मजदूर लगाकर करते थे, लेकिन अब बहुत सारी मशीनों का प्रयोग करके हम कटाई करते हैं। तो ये कुछ ऐसी तकनीकें हैं, कुछ ऐसे उपकरण, कुछ ऐसी विधियां हैं जिनसे वस्तु की पूर्ति जो है उत्पादन में उनकी पूर्ति अपने आप बढ़ जाती है। वैसे ही हम इसके एक तत्व की बात करें तो हम देखते हैं कि परिवहन और संचार की सुविधाएं जहां पर पर्याप्त मात्रा में है उन स्थानों पर वस्तु की पूर्ति आसानी से की जा सकती है। लेकिन कुछ क्षेत्र ऐसे होते हैं जैसे पहाड़ी क्षेत्र हैं या जिन क्षेत्रों में सड़क की व्यवस्था प्रॉपर नहीं है, वहां पर उत्पाद को आसानी से पहुंचाया नहीं जा सकता, बहुत कठिनाई होती है। तो वहां पर बहुत से वस्तुओं की जो पूर्ति है वो बाधित हो जाती है, नहीं पहुंच पाती। वैसे ही इसका एक तत्व हो सकता है औद्योगिक शांति। हम अक्सर देखते हैं कि जिन कंपनी में, जिन व्यवसायों में हमेशा श्रमिक और उत्पादक के बीच एक अच्छे संबंध नहीं बन पाते हैं, वहां पर लगातार कोई ना कोई हड़ताल, तालाबंदी और या प्रोडक्शन पर रोक, इस तरह की परिस्थितियां लगातार निर्मित होते रहती है। तो वहां पर कहीं ना कहीं क्योंकि उत्पादन बाधित होता है, उत्पादन अगर बाधित होगा तो जाहिर सी बात है कि पूर्ति भी बाधित हो जाएगी। तो अगर औद्योगिक शांति है तो उत्पादन स्थिर तौर पे लगातार चलता रहेगा, वहां पूर्ति बाधित नहीं होगी। और अगर औद्योगिक शांति नहीं है तो प्रत्यक्ष प्रभाव इसका उत्पादन पर पड़ेगा और वहां पर पूर्ति बाधित हो जाएगी। तो ये ये सारी चीजें थी, ये वो तत्व हैं जो एक उत्पादन की पूरी प्रक्रिया में जिस वस्तु का उत्पादन किया जा रहा है उसकी पूर्ति को प्रभावित कर सकते हैं।